नमस्कार बच्चों, मेरा नाम मीनाक्षी शर्मा है और मैं आपकी हिंदी टीचर हूँ। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज मैं आपको आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग दो का चौदहवां पाठ खान पान की बदलती तस्वीर का शेष पाठ पढ़ाऊँगी। तो इसमें हमने क्या देखा था कि बच्चों, आजकल क्या है, खाने का ट्रेंड बदल चुका है। पहले लोग बागों की और पसंद थी बच्चों की, आजकल सब इडली, डोसा, सांभर, पिज़्ज़ा, बर्गर इन चीज़ों को पसंद करते हैं। तो आइए इससे आगे का बारे, आगे आगे के पाठ में हम खान पान की बदलती तस्वीर के बारे में जानते हैं। खान पान की जो एक मिश्रित संस्कृति बनी है, मिश्रित क्या होता है, मिली जुली, इसके अपने सकारात्मक पक्ष भी हैं। गृहिणियों और कामकाजी महिलाओं को अब जल्दी तैयार हो जाने वाले विविध व्यंजनों की विधियाँ उपलब्ध हैं। नई पीढ़ी को देश विदेश के व्यंजनों को जानने का सुयोग मिला है, भले ही किन्हीं कारणों से और किन्हीं खास रूपों में, क्योंकि यह भी एक सच्चाई है कि ये विविध व्यंजन इन्हें निखालिस रूप में उपलब्ध नहीं है। मतलब आजकल क्या हुआ है कि गृहिणियाँ जो कामकाजी महिलाएँ हैं उनको ऐसी अनेक विधियाँ उपलब्ध हो गई हैं जिससे फटाफट भोजन तैयार हो जाता है। और हमें इससे क्या हुआ है, मिश्रित संस्कृति से देश विदेश के व्यंजनों के जानने का भी सुयोग सुअवसर मिला है। आज़ादी के बाद उद्योग धंधों, नौकरियों, तबादलों का जो एक नया विस्तार हुआ है, उसके कारण भी खान पान की चीज़ें एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में पहुँची हैं। जैसे किसी का ट्रांसफ़र हो गया है ना, कोई काम धंधे के चक्कर में दूसरी जगह रह रहा है, तो इससे भी क्या है, जैसे मान लो गुजरात का व्यक्ति कोई दूसरे राज्य में रह रहा है तो वो वहाँ पे गुजराती चीज़ें बनाता है, तो इस प्रकार और पड़ोसी भी एक दूसरे के प्रदेशों के खान पान की चीज़ों से परिचित होते हैं। बड़े शहरों के मध्यम वर्गीय स्कूलों में जब दोपहर के टिफ़िन के वक्त बच्चों के टिफ़िन डिब्बे खुलते हैं तो उनसे विभिन्न प्रदेशों के व्यंजनों की एक खुशबू उठती है। आपने देखा है ना कि बहुत बड़े बड़े शहरों में, बहुत बड़े बड़े स्कूलों में, मध्यम वर्गीय स्कूलों में जब टिफ़िन लंच के समय में सब बच्चे एक साथ टिफ़िन के डिब्बे खोलकर खाना खाने बैठते हैं तो उससे अलग अलग प्रदेशों के व्यंजनों की खुशबू आती है। हम खान पान से भी एक दूसरे को जानते हैं। हमें पता लग जाता है कि ढोकला खा रहा है तो अधिकतर ये गुजराती होगा, सांभर इडली खा रहा है तो दक्षिण भारत का है। तो ये जो इससे हम एक दूसरे को जानते हैं। इस दृष्टि से देखें तो खान पान नई संस्कृति में हमें राष्ट्रीय एकता के लिए नए बीज भी मिल सकते हैं। बीज भली भांति तभी अंकुरित होंगे जब हम खान पान से जुड़ी हुई दूसरी चीज़ों की ओर भी ध्यान देंगे। मसलन हम उस बोली, बानी, भाषा, भूषा आदि को भी किसी ना किसी रूप में ज़्यादा जानेंगे जो किसी खान पान विशेष से जुड़ी हुई है। इसी के साथ ध्यान देने की बात यह है कि स्थानीय व्यंजनों का पुनरुद्धार भी ज़रूरी है, जिन्हें अब एथनिक कहकर पुकारने का चलन बढ़ा है। मतलब जो हमारे पहले व्यंजन होते थे ना, उनको क्या बोलते हैं अब? एथनिक। ऐसे स्थानीय व्यंजन केवल पाँच सितारा होटलों के प्रचारार्थ नहीं छोड़ दिए जाने चाहिए। मतलब फाइव स्टार होटलों के प्रचार के लिए ही नहीं छोड़ने चाहिए ऐसे व्यंजनों को। पाँच सितारा होटलों में वे कभी कभार मिलते रहें, पर घरों बाजारों से ये गायब हो जाएँ, ये हमारे लिए एक दुर्भाग्य की बात होगी। अच्छी तरह बनाई पकाई गई पूड़ियाँ, कचौड़ियाँ, जलेबियाँ भी अब बाज़ारों से गायब हो रही हैं। जो हमारे पहले चलती थी ना पूड़ी, कचौड़ी, जलेबियाँ, अब ये क्या धीरे धीरे बाज़ारों से गायब होने लगी है और उनकी जगह क्या आ गए, पिज़्ज़ा, बर्गर, इन चीज़ों ने ले लिया है, पेटीज़, है ना। मौसमी सब्जियों से भरे हुए समोसे भी अब कहाँ मिलते हैं। जैसे पहले जो मौसमी की सब्जियाँ होती थी उनसे भरकर जो समोसे बनाए जाते थे वो भी अब उनका प्रचलन भी कम हो गया है। उत्तर भारत में उपलब्ध व्यंजनों की भी दुर्गति हो रही है। अचरज नहीं कि पहले उत्तर भारत में जो चीज़ें गली मोहल्लों की दुकानों में आम हुआ करती थीं, उन्हें अब खास दुकानों में तलाशा जाता है। यह भी एक कड़वा सच है कि स्थानीय व्यंजनों को हम तथाकथित आधुनिकता के चलते छोड़ दिया है हमने, और पश्चिम की नकल में बहुत सी ऐसी चीज़ें अपना ली हैं जो स्वाद, स्वास्थ्य और सरसता के मामले में हमारे बहुत अनुकूल नहीं है, हमारे मतलब स्वास्थ्य के प्रतिकूल हैं। अनुकूल का विलोम क्या होगा? प्रतिकूल। तो हमें क्या है कि हमने अपने मतलब अपने को आधुनिक दिखाने के चक्कर में हमने अपने स्वाद को पीछे छोड़ दिया है, अपने व्यंजनों को, स्थानीय व्यंजनों को, और पश्चिम की नकल करते हुए ऐसी चीज़ें भी अपना ली हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छी नहीं हैं। ये फास्ट फूड, ये सब चीज़ें हमारे स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक हैं। हो भी हो यह भी रहा है कि खान पान की मिश्रित संस्कृति में हम कई बार चीज़ों का असली और अलग स्वाद नहीं ले पा रहे। अक्सर प्रीति भोज और पार्टियों में एक साथ ढेरों चीज़ें रख दी जाती हैं और उनका स्वाद गड़बड़ होता रहता है। आपने देखा है ना, आप शादी वगैरह में जाते हो, कोई पार्टी में जाते हो तो बहुत सारे पकवान होते हैं, बहुत तरह तरह के, मतलब लाइन लगी रहती है।
उनका स्वाद क्या हो जाता है, सब मिक्स हो जाता है। खान पान की मिश्रित या विविध संस्कृति हमें कुछ चीज़ें चुनने का अवसर देती है। हम उसका लाभ प्राय नहीं उठा रहे हैं। हम अक्सर एक ही प्लेट में कई तरह के और कई बार तो बिल्कुल विपरीत प्रकृति वाले व्यंजन परोस लेना चाहते हैं। आपने देखा है ना, जब हम शादी वगैरह में जाते हैं तो एक ही प्लेट में जो जो हमें पसंद होता है सब चीज़ें रख लाते हैं। तो कई बार बिल्कुल विपरीत स्वभाव वाले व्यंजन, प्रकृति वाले व्यंजनों को भी परोस लेते हैं। इसलिए खान पान की जो मिश्रित विविध संस्कृति बनी है और लग यही रहा है कि यही और अधिक विकसित होने वाली है, उसे तरह तरह से जांचते रहना ज़रूरी है। और जो ये मिश्रित संस्कृति बन रही है ना, और हमें ऐसा ही अनुमान है, ऐसा ही अनुभव हो रहा है कि यही संस्कृति आगे भी और अधिक विकसित होगी, मतलब बढ़ेगी, फलेगी, फूलेगी, और हमें इसकी जांच तरह तरह से करते रहना ज़रूरी है। तो ये पाठ किसने लिखा है? प्रयाग शुक्ल जी के द्वारा लिखा गया है। इसमें हमें उन्होंने खान पान की बदलती हुई तस्वीर के बारे में बताया है। तो इसी के साथ बच्चों यह पाठ यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।